हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज के इस वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों वीडियो बनाए काभी लंबा टाइम हो चुका था और आप वीडियो का इंधियार कर रहे होंगे तो दोस्तों सटेश्टों की तरफ से एक नए अपडेट आ चुका है आपको नेम अईडियो गेह रहे एए फले यहां पर फ्रेम यहां पर शोग करती थी जो अब यहां पर शोह रही है तो दोस्तों आप इस वीडियो में रही है मैं आपको सटेश्टों की जो नई अफडेट आई है इसके बारे मैं आपको बिल्कूल भी करना हो अगर आफो ह इस चैनल पर पहेले बार आए हैं, तो हमआः इस चैनल को सबस्थ्राइब भी करते हैं, ताकि आपको सबस्तों की समझ और भीने जानकर इस चैनल पर मिलती रहेगी, तो चलिए सब सबहbia हम बात कaltetे हैं अपने पर फेल पिंचर की, तो लेखे दोस हैं पर फेल पर फेले अपनी फोटोस को वीडियो को अपलोड कर सकते हैं यह देखे पहले इस तरह का इंटरफेस आता था तो सेम ऐसा इंटरफेस यहाँ पर है चेंजिस के वली यह हुआ है कि जो फ्रन्ट डेस्ट बोड है वहाँ पर चेंजिस हुआ है यहाँ से आप सेलेक्ट मल्टिफेल फाइल पर क्लिक करके अपनी फोटोस और वीडियो को अफलोड कर सकते हैं तो चले मैं वापिस से बेग ले लेता हूँ मैं वापिस से बेग आ चुका हूँ और वापिस से हम पलस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो देखें यहाँ पर लिखा हुआ है create new collection जिस तरह के से हम अलग-अलग separate folder बना के और उसमें अलग-अलग photos को रखते हैं तो इसी तरह के से यहाँ पर सटे स्टोक पर भी जो catalog है वो बनता है folder बनता है और उसमें हम अलग-अलग तरह के जो photos होगे रहा है उनको collection करके रख सकते हैं ताकि जब कोई visitor हमारी profile पर आता है तो वह वहाँ पर easily देखके और photos को खरीच सकता है यहाँ पर जो next option दिया हुआ है दोस्तों unpaid earning लिखा हुआ है और यहाँ पर earning आपकी show करेगा जो की minimum payout 35 डोलर है तो 35 डोलर जब का complete हो जाता है तो आपके PayPal account में transfer हो जाता है यह निवस यह पर आपके PayPal account के थूँआपके football पहुच जाएगा तो चलेगे यह तो ओगई यह आपर earning की photo upload की और picture profile की बाथ देन हम नीचे आ जाते है तो जैसे हम scroll करते हैं तो यहाँ पर देखिए कि दिस मंथ शोट लिस्ट जो फोटोस है यहां पर आपको हाइलाइट चो करेगा और सटेश्टोक अकेड़िमी से आप यहां कुछ सेख सकते हैं और भी जानकर यहां पर दी हुई है इसके बाद में हम नीचे की तरफ आते हैं तो देखें दोस्तों यहां पर पर्थफोलियो जी पर लिया रह तो पेंटेन में पहले आता है जंकि चेक बाद दिखातं करेगा तो 63 फोटो वहाँ है रीचे की तरह के ने रहे हैं है तो यहां पर दिखा रहा है है इमेज फॉर्थफॉलियो मेरा यहां पर देखिए 1111 फोटो का है टोटल अब तक और यहां पर अब तक की जितनी अर्निंग आपने इस सटेश्टो का अकाउंट से किये तो यहां पर सो करेगा और टोटल डाउनलोड यहां पर आपको दिखाई देगा यहां नीचे के तरह आ यहां पर डाउनलोड हो चुकिए जबसे आपने सटेश्टो का अकाउंट बनाया तो यहां पर शोगा देन हम नीचे की तरफ आ जाते हैं तो यहां पर एक आपको लेटेस्ट डाउनलोड का ओप्शन दिखेगा और एक मैप दिखेगा तो इसका मतलब यह दोस्तों कि जब सटेश तो यहां पर मैप दिया संसर का तो यहां पर शोगा यहां पर देखें है इंडियाँ इंडियाय़ इस पलूड करते आप प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् तो यहां पर शोगी, step by step आपको एक एक करके यहां पर दिखाई देगी और उनकी जो अर्नी है वो भी यहां पर शोगी, कौन सी तारिक को आपकी फोटो डाउंलोड होगी है वो यहां पर शोख होने वाली है, और इसके बाद हम नीचे की तरब आते हैं, तो नीचे की तरब आप जैसे आएंगे तो सटे स्टोक कॉंटिबूटर्स की जो help वगेरा है, मोबैल एपलिकेशन है, टेक्स सेंटर्स है, प्राविशी पॉलिशी वगेरा यहां पर आपको देखने वो मिल जाएगी, तो वापीस हम चलते हैं उपर की और यहां पर देखे हम अभी थे, और ह रेफरल अर्निंग यहां पर आपको दिखाएगा, अगर आप यहां से किसी को रेफर करते हैं तो उसका भी आपको पैसा मिलता है, रेफर लिंक से अगर कोई स्टे स्टोक अकाउंट को जोईन करता है तो, और यहां पर पेमेंट हिस्ट्री पर जिसे आप क्लिक करेंगे, तो आपकी जो रिशेंटली पैमेंट आपने लिए है, वो शो करेगा, अगर आप प्रिवेस देखना चाहते हैं तो वो शो करेगा, और जिस भी एर कि आप देखना चाहेंगे, यहां पर जिसे आप क्लिक करेंगे, तो वो शो हो जाएगे, एक बार में आपको क्लिक करके द यहांपर फो कर रहा है तो यह होता है यहांपर payment history तो यहांपर वापिस से क्लिक करेंगे तो यहांपर Tech Center पर आ जाएएंगे Tech Center जैसे हम क्लिक करते हैं अगर आपने स्टेस्टोग account में टेक्स नहीं बढ़ा हुआ है text form नहीं बढ़ा हुआ है तो आप यहां से जाके बढ़ सकते हैं और अगर text form को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां से आप वो भी कर सकते हैं तो यह हो गया इसमें earning वाले section में देन हम आ जाते हैं वापिस हैं portfolio में portfolio में जैसे आएंगे आपको यहां पर भी submit content का option मिल जाएगा तो यहां से भी आप directly photos को upload कर सकते हैं वीडियो को upload कर सकते हैं देन आपको pending content यहां पर दिखाए देगा जो photo आपने upload की हुई है जो pending में वो यहां पर show करेगा इसमें click करने के बाद में review content में जैसा कि पहले आप देखते थे review photos जो अपनी reject होते हैं select होते हैं वो photo यहां पर दिखाए देगी देन इसमें दिया हुआ catalog manager जैसा कि मैंने पहले आपको बता है कि जैसे तरीके से हम folders बगेरा बनाके photos को रखते हैं उसी तरीके से catalog manager यहां पर दिखाए देगा इसके बाद में है manage release अगर किसी model का photo upload करते हैं किसी properties का आपको photo upload करते हैं तो उसमें model release देना पड़ता है properties release देना पड़ता है तो यहां से आप directly upload कर सकते हैं then यहां पर keyword suggestion है कोई photo आप upload कर रहे हैं इसके keywords आपको खोजना है तो यहां से आप click करके और उस photos की जो keywords हैं यहां पर ले सकते हैं मैं आपको दिखा दिता हूँ एक photo मैं यहां पर लेता हूँ Animal जिसे देखें, दोस्तों मैंने यहां पर Animal लिख दिया है और मैं यहां पर search करता हूँ तो Animals जैसे हम search करेंगे देखें यहाँ पर animals की बहुत सारी photos आ जाएगी तो यहाँ पर हमें तीन photos को select करना है यह देखें बहुत सारी animals दिया हुआ है तो यहाँ पर मैं कोईशिक 3 photos ले ले लेता हूँ देखें 3 photos जैसे मैं यहाँ पर ले लेता हूँ तो इससे समझदी जो भी keywords होते हैं सारे यहाँ पर आ जाते हैं अगर आपको पता नहीं है कि किस तरीके से keyword लगाना है कैसे keyword लगाना है जिससे हमारी photos यह पर रिंग करेगी ज्यादा डाउनलोड होगी तो यहाँ से आप search करके और इन keywords को अपनी photos में add गर सकते हैं जिससे कि आपके photos sell होने के chances ज़्यादा बढ़ जाएंगी तो चले मैं आप इससे बेक आ जाता हूँ इसको close करते हूँ यहाँ से और वाफिस से मैं आता हूँ home page पे अब मैं वाफिस से portfolio वाले section पे click करता हूँ तो same जो सारे options ते मैंने यहाँ पर आपको बता दिये इसके बाद में inside का जो option दिया हूँ इस पर हम click करते हैं तो inside में हमें क्या मिलता है कि top performers जो हमारी photos जैसा कि मैंने आपको home page पे नीचे की तरफ बताए था वह वहाँ पर show होगी यहाँ पर भी आप directly जा सकते हैं और short list photo जो कभी trending में तो आपको home page पे नज़र आजाएगी और contributor blog जो कि सब लोग इसे जुड़े हुआ हैं तो contribute blog में आप जाके और बात्चित कर सकते हैं देन आपको नीचे की तरफ आना है तो यहाँ पर देखे अकाउंट ओला section दिया हुआ है तो अकाउंट ओले section जैसे हम click करेंगे तो देखें यहाँ पर अकाउंट सेटिंग दिया हुई है अकाउंट सेटिंग में जो भी आपका नाम है एडेस है आपका जो भी आपने डाला हुआ है सारा कुछ शो करेगा और जो पब्लिक प्रोफाइल है जोस्तों यह होती है कि जब भी हमारे कोई स्टेश्टों का अकाउंट पर आता है और यहां पर देखता है कि हमारी कौन सी फोटो यहां पर डली हुई है किस तरी फोटो डली हुई है क्या हमारा नाम है क्या हमारी वेबसाइट है सारा कुछ यहां पर पब्लिक को दिखाई देगा अकाउंट सेटिंग में केवल जो हमारी परसनल जानकारी होती है वह हमें क हमें दिखाई देती है और प्रोफाइल में जो की सब कुछ देख सकते हैं तो इस तरह के से आप इस हॉम पेज को मैंनेज कर सकते हैं जो अभी रिशेंटली नया अपडेट आया है वापिस से हम आगे हैं यहां पर हॉम पेज पर तो जब भी आप अपने लेपटोप में PC में अपने सटेश्टोक अकाउंट को ओपन करेंगें तो इस तरह के का जो पेज़ी आपको देखने को मिलेगा इस तरह के डेसबोड आपको देखने को मिलेगा तो अम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह न्यूज जानकारी अच्छी लगी होगी और आपको अच्छे समझे अगर आपको फिर भी कोई क्यूचन है कोई डाउट है आप मुझसे पूजना चाहते हैं तो आपको कमेंट करिए आपका जो कमेंट है उसका मैं रिप्लाइज जरू दूंगा ताकि आपको कोई भी डाउट नहीं दे और आप अच्छे से समझ पाए और अच्छे से आपकी फोटो से वीडियो से उनको आप सेल कर पाएं तो दोस्तों मिलते हैं हमारे ऐसी नए वीडियो के साथ में तब तक लिए जय हिन जय बारत